अभी memory में अगर यह memory कोई RAM module आपका PC में connected है और वो detect नहीं कर रहा है तो आप अभी इस memory module को remove करके उसके जो connectors होते हैं जो आप यहां पर देख सकते हैं उसके जो connectors होते हैं उसको clean कर सकते हैं अभी यह connectors को clean करने के लिए आपको eraser की जरूरत है जिस eraser के through आप इस connectors को clean कर सकते हैं अब इस तरह से उसको clean करें eraser के through इसके दोनों साइड में जो connectors है आप उसको clean कर लें clean करने के बाद आप अभी connectors को देख सकते हैं जो पहले से काफी shining आपको लग रहा होगा अभी यह memory को अगर आप install करेंगे तो अभी वो detect करने लग जाएगा